नमस्कार, और आज हम खड़े हैं indian auto show में, जिसका नाम है Gwalior trade fair 2023 या Gwalior व्यापार मेला। और ये है trade fair में आरटीओ Gwalior का कैंप ऑफिस। इस trade fair की खासियत ये है कि अगर आप यहाँ से गाड़ी लेते हैं तो आपको 50% RTO tax discount मिलता है। ये India में इकलौता ऐसा trade fair है जहाँ rto discount बेनिफिट मिलता है। यहाँ पर लगे स्टॉल से आपको गाड़ी लेनी होगी और वो सिर्फ एम पी ज़ीरो सेवन ही रजिस्टर की जा सकती है, जो Gwalior का RTO रजिस्ट्रेशन कोड है। यहाँ पे सिर्फ एमपी के ऑटोमोटिव डीलर्स ही स्टॉल लगा सकते हैं। एक ब्रांड के कई डीलर्स भी यहाँ पर स्टॉल लगा सकते हैं। हर साल लगभग फाइव से सिक्स थाउजेंड कार्स इस trade fair में बिकती हैं। ये trade fair लगभग एक महीने तक चलता है। ये आरटीओ कैंप ऑफिस है व्हीकल वेरिफिकेशन के लिए कि गाड़ी मेले से बिकी है कि नहीं। जिन डीलर्स के यहाँ स्टॉल लगे हैं उनके शोरूम से भी आप कार डिलीवरी ले सकते हैं। बस यहाँ आपको आकर अपनी कार वेरीफाई करानी होगी और 50% rto discount online मिल जाता है। यहाँ two wheeler, three wheeler, car और कमर्शियल व्हीकल्स के कई स्टॉल्स लगे हैं। यहाँ गाड़ियाँ वेरीफाई होने आ रखी हैं। ये स्कॉर्पियो एन यहाँ पर वेरीफाई होने आई है। ये बलेनो वेरीफाई हो रही है अभी। और ये बोलेरो नियो यहाँ पर वेरीफाई हो रही है। और ये रेंज रोवर स्पोर्ट इस कैंप ऑफिस में वेरीफाई होने आई है। उसके पीछे थार है। अब हम आए हैं जर्मन कंपनी Mercedes-Benz के स्टॉल पे और यहाँ पार्कड है सी टू ट्वेंटी डी। इसकी एक्स शोरूम कीमत है 58 लाख रुपीस। वैसे सी क्लास की कीमत शुरू होती है 57 लाख रुपीस से और टॉप मॉडल की कीमत है 63 लाख रुपीस। एस क्लास का छोटा वर्जन है सी क्लास। और ये एस क्लास आरटीओ पे वेरीफाई होने आई है। इस एस फोर फिफ्टी फोर मैटिक की कीमत है ex showroom one crore seventy three lakh rupees. इसके diesel model S three fifty D की कीमत है one crore sixty four lakh rupees. ये भी वेरीफाई होने आई है आरटीओ कैंप ऑफिस पे। अब हम आए हैं इंडियन कंपनी Tata Motors के स्टॉल पे। ये टिगोर और ये पंच suv, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom six lakh rupees से। टियागो, नेक्सॉन की कीमत शुरू होती है seven lakh seventy thousand rupees से। और ये हैरियर डार्क एडिशन, इसकी कीमत है ट्वेंटी वन लाख रुपीज़। और सफारी की कीमत शुरू होती है fifteen lakh forty five thousand rupees से। और ये Tata Motors का दूसरा स्टॉल, ये अल्ट्रोज, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom six lakh thirty five thousand rupees से।
ये सफारी डार्क, इसकी कीमत है twenty one lakh sixty thousand rupees. और ये टियागो एन आर जी, इसकी कीमत शुरू होती है six lakh fifty thousand rupees से। और ये ट्रॉपिकल मिस्ट कलर में Harrier, Nexon E V Max, इसकी कीमत शुरू होती है sixteen lakh fifty thousand rupees से। टियागो सी एन जी, इसकी कीमत शुरू होती है seven lakh forty five thousand rupees से। और Tigor E V twelve lakh fifty thousand rupees से इसकी कीमत शुरू होती है। ये Tata Motors का तीसरा स्टॉल, हैरियर काजीरंगा, इसकी कीमत है ex showroom twenty one lakh rupees. Tigor sedan, इसकी कीमत शुरू होती है सिक्स लाख रुपीज़ से। Petrol और सी एन जी में ये आती है। ये टियागो, इसकी कीमत शुरू होती है five lakh forty five thousand rupees से। Nexon, Tigor E V three hundred fifteen kilometre range है। वाइट कलर में स्टाइलिश अल्ट्रोज। टियागो ई वी कीमत शुरू होती है eight lakh fifty thousand rupees से। पंच एस यू वी। ये Tata Motors का चौथा स्टॉल, यहाँ खड़ी है टियागो। अब हम आए हैं Tata Motors के कमर्शियल व्हीकल के स्टॉल पे और ये V ten pickup truck, two cylinder eight hundred C C diesel engine है इसमें। इसकी कीमत है ex showroom seven lakh twelve thousand rupees. ये नया योद्धा टू पॉइंट ज़ीरो, इसकी कीमत है ten lakh rupees. Intra V fifty कीमत है ex showroom eight lakh sixty seven thousand rupees. एक और इंट्रा वी फिफ्टी। ये टाटा एस गोल्ड प्लस कीमत है six lakh rupees. Ace H T plus कीमत है six lakh forty eight thousand rupees. और ये Ace gold C N G plus कीमत है six lakh forty five thousand rupees. Yodha की कीमत शुरू होती है eight lakh seventy four thousand rupees से। और ये five hundred ten L P T truck, इसकी कीमत है फिफ्टीन लाख रुपीज़। और ये मैजिक एक्सप्रेस, इसकी कीमत है seven lakh twenty seven thousand rupees ex showroom. अब हम आए कोरियन कंपनी Kia के स्टॉल पे और ये है Indian car of the year 2023 Carens, इसकी कीमत शुरू होती है ten lakh nineteen thousand rupees से। कार्निवाल की कीमत शुरू होती है थर्टी वन लाख रुपीज़ से। और ये सेल्टॉस, इसकी कीमत शुरू होती है ten lakh seventy thousand rupees से। सोनेट की कीमत शुरू होती है seven lakh seventy thousand rupees से। अब हम आए हैं कोरियन कंपनी Hyundai के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है क्रेटा नाइट एडिशन, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom thirteen lakh seventy three thousand rupees से। वरना की कीमत शुरू होती है nine lakh sixty three thousand rupees से। अल्कज़ार की कीमत शुरू होती है सिक्सटीन लाख रुपीज़ से। ये सिक्स और सेवन सीटर में आती है। वेन्यू की कीमत शुरू होती है seven lakh sixty one thousand rupees से।
और ये नई आई ट्वेंटी, इसकी कीमत शुरू होती है seven lakh eighteen thousand rupees से। और ये नई Grand i ten Nios facelift, इसकी कीमत शुरू होती है five lakh sixty eight thousand rupees से। और सेडान की कीमत शुरू होती है six lakh twenty nine thousand rupees से। नाइट एडिशन क्रेटा, ये एक और Hyundai का स्टॉल, यहाँ खड़ी है पुरानी Grand i ten Nios और सी एन जी में भी आती है। और ये वेन्यू, वेन्यू के टॉप मॉडल की कीमत है twelve lakh eighty six thousand rupees. Alcazar के टॉप मॉडल की कीमत है twenty lakh sixty five thousand rupees. और ये आई ट्वेंटी और अब हम आए हैं जर्मन कंपनी Volkswagen के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है वर्टस सेडान, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom eleven lakh thirty two thousand rupees से और टॉप मॉडल की कीमत है eighteen lakh forty two thousand rupees. ये वन थाउजेंड सी सी और फिफ्टीन हंड्रेड सी सी इंजन्स में आती है। और ये टाइगन एस यू वी, इसकी कीमत शुरू होती है eleven lakh fifty six thousand rupees से। अब हम आए हैं जापानीज़ कंपनी Maruti Suzuki के स्टॉल पे। ये अरेना का स्टॉल है, दो इको खड़ी हैं बाहर, काफ़ी शानदार डिस्प्ले है। सेलेरियो, ये अल्टो के टेन कीमत शुरू होती है ex showroom four lakh rupees से। वैगनार ब्रेजा की कीमत शुरू होती है eight lakh nineteen thousand rupees से। ये Maruti Suzuki का दूसरा स्टॉल अरेना का, बाहर खड़ी है ब्रेजा, एलईडी डिस्प्ले। और ये Maruti Suzuki नेक्सा का स्टॉल, ग्रैंड विटारा, इसकी कीमत शुरू होती है ten lakh forty five thousand rupees से। ये हाइब्रिड और ऑल व्हील ड्राइव में आती है। बलेनो, इग्निस, सियाज की कीमत शुरू होती है nine lakh nineteen thousand rupees से। Grand Vitara S U V, Ignis की कीमत शुरू होती है five lakh fifty five thousand rupees से। बलेनो की कीमत शुरू होती है six lakh fifty six thousand rupees से। और ये स्टाइलिश रेड कलर में एक्सएल सिक्स, इसकी कीमत शुरू होती है eleven lakh forty one thousand rupees से। ये एक और Maruti Suzuki नेक्सा का स्टॉल, बाहर खड़ी है इग्निस बेस मॉडल, एक और Ignis, Baleno, Ciaz, Grand Vitara. और ये Maruti Suzuki Commercial का स्टॉल, सुपर कैरी सीएनजी की कीमत ex showroom six lakh rupees. Eeco cargo की कीमत शुरू होती है six lakh twenty nine thousand rupees से। सुपर कैरी Petrol कीमत है five lakh rupees. CNG model super Carry, ये Petrol में इसका कैब चैसी मॉडल भी आता है। ये रेडी फॉर डिलीवरी।
अब हम आए हैं इंडियन कंपनी Mahindra के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है फेमस इंडियन suv बोलेरो। इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom nine lakh forty five thousand rupees से। बोलेरो नियो की कीमत शुरू होती है nine lakh forty seven thousand rupees से। ये एक और Bolero Neo X U V three double O की कीमत शुरू होती है eight lakh forty two thousand rupees से और थार की कीमत शुरू होती है टेन लाख रुपीज़ से। और ये बोलेरो suv, ये एक और Mahindra का stall, ready for delivery, Mahindra Thar. इसके टॉप मॉडल की कीमत है sixteen lakh forty nine thousand rupees. ये फोर बाई टू और फोर बाई फोर में आती है। X U V seven double O कीमत शुरू होती है thirteen lakh forty five thousand rupees से। ये टॉप मॉडल बोलेरो। अब हम आए हैं Mahindra Commercial Vehicle के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है Mahindra ई अल्फ़ा मिनी, इसकी कीमत है one lakh fifty two thousand rupees. ये Jeeto plus C N G pickup, कीमत है फाइव लाख रुपीज़। ट्रियो की कीमत शुरू होती है थ्री लाख रुपीज़ से। अल्फ़ा प्लस सी एन जी कीमत शुरू होती है two lakh sixty thousand rupees से। ये अल्फ़ा सी एन जी कीमत शुरू होती है two lakh fifty six thousand rupees से। बोलेरो मैक्स पिकअप कीमत शुरू होती है seven lakh ninety one thousand rupees से और ये Supro Profit mini six lakh rupees कीमत और ये Bolero one point seven T pickup chassis. अब हम आए हैं ब्रिटिश कंपनी लैंड रोवर के स्टॉल पे। यह है डिस्कवरी स्पोर्ट suv, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom seventy one lakh thirty nine thousand rupees से। Petrol और डीजल में ये आती है। और ये नई रेंज रोवर स्पोर्ट, इसकी कीमत शुरू होती है one crore sixty four lakh rupees से और टॉप मॉडल कीमत है one crore eighty four lakh rupees. ये न्यूली लॉन्च्ड एकदम लेटेस्ट मॉडल है। अब हम आए अमेरिकन कंपनी जीप के स्टॉल पे। ये खड़ी है मेरिडियन, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom thirty lakh rupees से और टॉप मॉडल की कीमत है thirty two lakh sixty thousand rupees. ये एक और जीप का स्टॉल, कंपास की कीमत शुरू होती है twenty five lakh seventy four thousand rupees से और टॉप मॉडल की कीमत है thirty two lakh sixty seven thousand rupees. German company Audi का स्टॉल, स्वीडिश कंपनी वोल्वो का स्टॉल और ये जर्मन कंपनी बी एम डब्ल्यू का स्टॉल। ये है five series five twenty D M sport, इसकी कीमत है ex showroom sixty eight lakh rupees. इसके Petrol मॉडल की कीमत है sixty five lakh forty thousand rupees. अब हम आए चाइनीज़ कंपनी एम जी मोटर के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है नई हेक्टर फेसलिफ्ट, कीमत शुरू होती है ex showroom fourteen lakh seventy two thousand rupees से। शानदार बड़ी ग्रिल। एस्टोर की कीमत शुरू होती है ten lakh fifty one thousand rupees से।
यहाँ खड़ी है पुरानी हेक्टर suv. अब हम आए जापानीज़ कंपनी होंडा के स्टॉल पे। अमेज़ की कीमत शुरू होती है ex showroom six lakh ninety thousand rupees से और टॉप मॉडल की कीमत है nine lakh forty eight thousand rupees. City sedan कीमत शुरू होती है eleven lakh eighty seven thousand rupees से। Amaze base model. W R V की कीमत शुरू होती है nine lakh eleven thousand rupees से। अब हम आए जापानीज़ कंपनी निसान के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है मैग्नाइट suv, इसकी कीमत शुरू होती है सिक्स लाख रुपीज़ से और टॉप मॉडल की कीमत है ten lakh thirty seven thousand rupees. ये सिर्फ one thousand C C petrol engine में आती है। इसका एक और टर्बो मॉडल भी आता है। अब हम आए हैं फ्रेंच कंपनी सिट्रोएन के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है सी थ्री क्रॉसओवर, कीमत शुरू होती है ex showroom six lakh rupees से और टॉप मॉडल की कीमत है eight lakh twenty five thousand rupees. ये twelve hundred C C petrol engine में आती है। उसमें दो ऑप्शंस हैं, एट्टी हॉर्स पावर और टर्बो में वन हंड्रेड एट हॉर्स पावर। दोनों में आपको नाइनटीन का एवरेज मिलेगा। अब हम आए हैं फ्रेंच कंपनी रेनो के स्टॉल पे और ये ट्राइबर एम पी वी, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom six lakh rupees से और टॉप मॉडल की कीमत है eight lakh sixty three thousand rupees. एक और ट्राइबर क्विड की कीमत शुरू होती है four lakh seventy thousand rupees से। काइगर suv की कीमत शुरू होती है सिक्स लाख रुपीज़ से। अब हम आए चेक कंपनी स्कोडा के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है स्लाविया, इसकी कीमत शुरू होती है eleven lakh thirty thousand rupees से। कुशाक की कीमत शुरू होती है eleven lakh sixty thousand rupees से। स्लाविया के टॉप मॉडल की कीमत है सेवनटीन लाख रुपीज़ और कुशाक के टॉप मॉडल की कीमत है nineteen lakh seventy thousand rupees. अब हम आए हैं जापानीज़ कंपनी टोयोटा के स्टॉल पे। यहाँ खड़ी है नई अर्बन क्रूज़र हाई राइडर, इसकी कीमत शुरू होती है ex showroom ten lakh forty eight thousand rupees से। हाइब्रिड और माइल्ड हाइब्रिड में ही आती है। ग्लैंजा की कीमत शुरू होती है six lakh sixty thousand rupees से। हाई राइडर के टॉप मॉडल की कीमत है nineteen lakh rupees. Hilux pickup की कीमत शुरू होती है थर्टी फोर लाख रुपीज़ से और टॉप मॉडल की कीमत है thirty six lakh eighty thousand rupees. और ये हाईलक्स का एक्सट्रीम ऑफ रोड कॉन्सेप्ट, जिसे आपने auto expo में भी देखा था। काफ़ी हैवी मॉडिफिकेशंस हैं इसमें ऑफ रोडिंग के लिए।
अब हम आए इंडियन कंपनी आइशर के स्टॉल पे। ये है pro two zero five nine X P truck, seven point four nine ton gross weight है। और ये स्कूल बस, साइड में pro six zero four eight truck, ये pro two zero four nine truck, four point nine ton gross weight है। ये एक और two zero five nine X P truck. अब वहाँ इंडियन कंपनी फोर्स मोटर्स के स्टॉल पे। ये है नई सिटी लाइन suv, ये टेन सीटर मॉडल है। इसमें सारी फ्रंट फेसिंग सीट्स हैं। अब आए इंडियन कंपनी बजाज के स्टॉल पे। Bajaj Maxima pickup, Bajaj Maxima auto, CNG auto है ये। मैक्सिमा ग्रीन, ब्लू, येलो और रेड कलर में अवेलेबल है। मैक्सिमा का पिकअप। अब हम आए इंडियन कंपनी अशोक लेलैंड के स्टॉल पे। ये नया बड़ा दोस्त, इसमें I one, I two, I three और आई फोर मॉडल्स आते हैं। और ये दोस्त पिकअप, इसमें भी चार मॉडल्स आते हैं। अब हम आए हैं इटालियन कंपनी पियाजियो के स्टॉल पे। ये आप ई सिटी इलेक्ट्रिक ऑटो, ये आप एक्स्ट्रा पिकअप, कई कलर्स इसमें आते हैं। ये आप C N G auto, extra pickup diesel, petrol, electric और सीएनजी में आता है। ये आप इलेक्ट्रिक ऑटो, और ये आप E extra, eight kilo watt hour lithium ion battery है इसमें, ट्वेल्व हॉर्स पावर है और nine seventy five K G gross weight है। पियाजियो का एक और स्टॉल है यहाँ पे। यहाँ पे एक्स्ट्रा पिकअप, ये पियाजियो का सबसे ज़्यादा बिकने वाला मॉडल है। यहाँ पे ऑटो। अब हम आए इंडियन कंपनी अतुल के स्टॉल पे। ये जी ई एम कार्गो, डीजल और सीएनजी में आता है। G E M PAX C N G auto और ये रिक सी एन जी ऑटो।
और ये एलीट प्लस इलेक्ट्रिक रिक्शा, इसमें पिकअप मॉडल भी है। अब हम आए इंडियन कंपनी हॉप के स्टॉल पे। यहाँ खड़ा है Dabang pro one thousand electric rickshaw. इसकी कीमत है ex showroom one lakh seventy thousand rupees. अब हम आए इंडियन कंपनी गरुड़ के स्टॉल पे। ये E Garud pro electric rickshaw 90 kilometre range है और 48 वोल्ट की लेड एसिड बैटरी है इनमें। अब हम आए इंडियन कंपनी जे के स्टॉल पे। J S A Victory plus C N G passenger 400 C C engine है, 9 हॉर्स पावर है, 57 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है, 1088 के जी ग्रॉस वेट है इसका। अब हम आए इंडियन कंपनी तेजा के स्टॉल पे। ये डीजल कार्गो मॉडल, ये सीएनजी और इलेक्ट्रिक में भी आता है। और ये सीएनजी पैसेंजर, ये भी इलेक्ट्रिक में अवेलेबल है। अब हम आए इंडियन कंपनी सिटी लाइफ के स्टॉल पे। ये थ्री व्हीलर पिकअप मॉडल, ये थ्री व्हीलर इलेक्ट्रिक रिक्शा। अब हम आए इंडियन कंपनी राजहंस के स्टॉल पे। Electric pickup, three wheeler, electric auto, एक और इलेक्ट्रिक ऑटो मॉडल। और यहाँ कई सारे banks के भी स्टॉल हैं। ये H D F C bank, Canara bank, कई सारे अट्रैक्टिव finance ऑफर्स हैं। ये एस बी आई का बैंक, एस बी आई का ए टी एम है, पंजाब नेशनल बैंक का स्टॉल। मेले के लिए कई स्पेशल ऑफर्स भी हैं यहाँ पर। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का स्टॉल, ये A U small finance bank का स्टॉल, कई सारे कार लोन ऑफर्स हैं। ये Mahindra finance का stall, 50% road tax discount है। और ये है मेले का centre of attraction, well of death या मौत का कुआँ।
तो कैसा लगा आपको Gwalior Trade Fair या gwalior mela, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.